फूल पीला फूल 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 मैया के पसंद तो हवे अढ़ऊ।
अच्छा।
दोस्तों, खेसारी लाल यादव के एक नया भक्ति गाना आया था जिसे स्ट्राइक मारकर इस गाने को यूट्यूब से डिलीट कर दिया गया है। ये global music junction नहीं बल्कि वार्नर म्यूजिक ग्रुप ने करवाया है। आइए आपको पूरी बात बताता हूं। तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी हर जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, भोजपुरी इंडस्ट्री के ट्रेंडिंग स्टार खेसारी लाल यादव का एक नया भक्ति गाना आया था, उसको यूट्यूब से डिलीट करवा दिया गया है, जो अब कभी वापस नहीं आ सकता है। कुछ लोग इस गाने को डिलीट करवाने का कारण global music junction company को बता रहे हैं, पर इस गाने को वार्नर म्यूजिक ग्रुप ने स्ट्राइक मारकर डिलीट करवाया है। दोस्तों, पूरी डिटेल में जानने के लिए हमें थोड़ा पीछे चलना होगा। आप सभी को तो ये बात मालूम ही होगा कि खेसारी लाल यादव और ग्लोबल म्यूजिक कंपनी के बीच एग्रीमेंट का केस चल रहा था, जिसमें कोर्ट ने भी यह फैसला सुनाया था कि खेसारी लाल यादव को ग्लोबल म्यूजिक कंपनी को गाना देना होगा। उसके बाद खेसारी लाल यादव कोर्ट के फैसले को अनदेखा करने लगे थे। कुछ दिन बाद जब ये भक्ति गाना आया तो इसे स्ट्राइक मारकर डिलीट करवा दिया गया है। दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि जब ग्लोबल म्यूजिक कंपनी के साथ केस चल रहा था तो आखिर वार्नर म्यूजिक ग्रुप इसे क्यों डिलीट करवाया। तो मैं आपको बता दूं कि global music company Warner music group से जुड़ी हुई है और इसीलिए वो वार्नर म्यूजिक ग्रुप से स्ट्राइक मरवाया है। साथ ही इसका एक ये भी कारण है कि जब ग्लोबल म्यूजिक कंपनी स्ट्राइक मारता था तो गाने फिर वापस आ जाता था, पर अब वो वापस नहीं आएगा, शायद इसीलिए उससे स्ट्राइक मरवाया है। दोस्तों, आपको बता दूं कि वार्नर म्यूजिक ग्रुप बहुत बड़ा म्यूजिक कंपनी है, जिसमें 5900 से ज्यादा कर्मचारी काम करते हैं। इसकी शाखा पूरे देश में फैला हुआ है और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। दोस्तों, आपको बता दूं कि जेन ट्यून भोजपुरी भी बड़ी कंपनी से मिली है। अब देखना यह होगा कि क्या ये गाना फिर से वापस ला सकती है या नहीं। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि ये गाना वापस आएगा या नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों, आशा करता हूं कि आज के ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और अगला वीडियो किस टॉपिक पर आप चाहते हैं कमेंट करके जरूर हमें बता देना, ताकि अगला वीडियो हम उसी टॉपिक पर लाए। आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।